आपने कुछ ऐसे लोग जरूर देखे होंगे, जो अपने प्रत्येक कार्य में हमेशा सफलता, सक्सेस, प्राप्त करते चले जाते हैं। ऐसे कुछ लोग, जो हमेशा अपनी योजना, प्लैनिंग को जीत की माला पहना देते हैं। ये लोग कभी हार नहीं मानते और हमेशा जीतते ही चले जाते हैं। जो लक्ष में खो गया, समझो वही सफल हो गया। महनत अगर आदत बन जाए तो काम्याबी मुकद्दर बन जाती है। जिन्दगी में सब कुछ हासिल करने की इच्छा किसकी नहीं होती, सबसे आगे रहने की इच्छा किसकी नहीं होती, पैसे कौन नहीं कमाना चाहता, नाम किसको अच्छा नहीं लगता लेकिन आज मैं चाहता हूँ। आपका नाम सबसे लास्ट में हो उस लिस्ट में, जिस लिस्ट का नाम है हार मानने वाले लोग, अगर आज मैं सौ बंदों से कहू कि कल से रोज सुभह साथ बजे उठना है और वो सौ के सौ बंदे अभी मान भी जाए, तो कल सुभह पता है, क्या होगा सौ में से सिर्फ असी लोग ही उठेंगे, परसो क्या होगा असी में से सिर्फ पचास लोग ही उठेंगे, तीसरे दिन क्या होगा पचास में से सिर्फ बीस लोग ही उठेंगे, चोथे दिन सिर्फ दस लोग ही उठेंगे, पांचवे दिन पांच उठेंगे, छटे दिन दो उठेंगे, लेकिन लिस्ट का एक प्रतिशत है, वो उस काम को नहीं छोड़ेगा, जो टारगेट उसने अपने लाइफ में फिक्स किया है, चाहे उसको IAS बनना हो, उसको एक सिंगर बनना हो, एक्टर बनना हो, आर्मी ज्वाइन करना हो, डॉक्टर बनना हो, कुछ भी करना हो, वह बंदा उस हा मानने वाले लिस्ट में हमेशा सबसे लास्ट में रहता है, और यही सबसे बड़ा रीजन है, कि जिसको दुनिया सबसे लास्ट में समझती है, वो सबसे लास्ट में नहीं होता, बलकि दुनिया के 1 प्रतिशत exceptional लोगों में होता है, और इसी वजह से उसको life में वो सब मिल जो उन 99 प्रतिशत लोगों के पास नहीं होता है, जिस टार्गेट को पाने के लिए 99 परसेंट लोग खवाब देखा करते हैं, तेम उसी टार्गेट को वो एक प्रतिशत बंदे हासिल कर लेते हैं, जिन्होंने अपने 99 प्रतिशत सुखों का त्याग कर दिया है, सो परसेंट तो कोई भी नहीं होता, लेकिन पाफेक्ट बनने का अिरादा 100% होना चाहिए और कुछ लोग तो उन 1% के भी 1% में होते हैं, लाखों में एक होते हैं, करोडों में एक होते हैं, पूरी दुनिया में गिने चुने होते हैं, लेकिन उनकी शुरुgenात है न, वो किसी भी हार को गले लगा लेना, लेकिन हिम्मत हारने की हार को गले कभी मत लगाना, अगर आपको दुनिया के 1% के लोगों में आना है, तो उस माइंड से बाहर निकलना पड़ेगा, जिसमें आपके आसपास के 99% लोग फसे हुए है, वो 99% यही सोचते हैं, कि जो काम आप कर रहे हो, उससे कोई फरक नहीं पड़ता, लेकिन मैं कहता हूँ फरक पड़ता है मेरे दोस्त, जो पत्थर नदी में गिरता है, वो एक महीने में चिकना नहीं होता, कई साल लगते हैं, लेकिन आप तो इनसान हो, इनसान में सकसेस की चिकना हट उसी दिन से आने लगती है, जरूर पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आये तो एक लाइक और चैनल पर नए होतो सब्सक्राइब जरूर करें, मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद